हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम लोग Coulomb's Law को VectorForm में अच्छे से समझने की कोशिश करेंगे। अगर आपको Coulomb's Law नहीं पता है तो आपको पहले Coulomb's Law पता होना पड़ेगा। अगर वो चाहिए तो उसके लिए आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे सिर्फ मैं VectorForm को बताऊंगा कूलम के लॉ, ठीक है। शुरू करते हैं। इसके VectorForm को समझने के लिए आपको यूनिट वेक्टर आना चाहिए। इसको बोलते हैं हम लोग कौन सा vector? Unit vector. Unit vector का मतलब ऐसा वेक्टर जिसका मैग्नीट्यूड वन हो। फॉर्मूला क्या होता है? वेक्टर बाई वेक्टर का मैग्नीट्यूड। समझ रहे हैं? यहाँ वेक्टर, वेक्टर में मैग्नीट्यूड भी है, डायरेक्शन भी है। यहाँ सिर्फ मैग्नीट्यूड है, कैंसिल होकर सिर्फ डायरेक्शन बचेगा। या यूं समझें, यूनिट वेक्टर का मैग्नीट्यूड वन होता है और वन को किसी से मल्टीप्लाई करते हैं तो फर्क नहीं पड़ता है। क्लियर है? तो डायरेक्शन का काम आता है कौन? Unit vector. चलिए, Coulomb's Law को अगर VectorForm में जाने, मान लेते हैं हमारे पास एक प्लेन है, इस प्लेन में हमने दो एक्सिस ले लिए, दो एक्सिस, एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस। ये जहां मीट किया इसको हम क्या बोलते हैं? ओरिजिन। इधर भी ले सकते हैं, बस इतना मैंने लिया। ओरिजिन में एक्स और वाई दोनों जीरो होता है। मान लेते हैं एक चार्ज है, इसका नाम मैंने Q1 डाला और Q1 origin से इसका जो डिस्टेंस है इसको मैंने R1 मान लिया और इसी को मान लेते हैं ये R1 vector है। This is called position vector of charge Q1। Okay, दूसरा कोई वेक्टर है मान लेते हैं, I am sorry charge है Q2, वो ओरिजिन से R2 distance में, और इसी को वेक्टर ले लें तो ये हो जाएगा हमारा पोजीशन वेक्टर ऑफ Q2, है ना, O से Q2 की तरफ और R2 उसका डिस्टेंस है। मैंने यहाँ पे वेक्टर लगा दिया तो ये हो गया पोजीशन वेक्टर। तो Q1 का पोजीशन वेक्टर R1, Q2 का पोजीशन वेक्टर हमारा R2। Clear है? अब मान लेते हैं कि Q2 और Q1 दोनों सेम साइन का चार्ज, मतलब दोनों पॉजिटिव चार्ज। आप दोनों को ऑपोजिट चार्जेस मानेंगे तो अट्रैक्शन होगा। हम मान लेते हैं कि इसमें भी पॉजिटिव चार्ज है, इसमें भी पॉजिटिव चार्ज है, आप कुछ भी मान सकते हैं। ये मानने के अकॉर्डिंग दोनों के बीच जो फोर्स लगेगा, आपको पता होगा Coulomb's Law में दोनों का जो लाइन ज्वाइनिंग है उसी लाइन में फोर्स का डायरेक्शन होता है। तो वन पर जो फोर्स लगेगा, फोर्स ऑन वन बाई टू, है ना, ये मैं ले रहा हूं एफ वन टू। तो एफ वन टू का मतलब क्या हो गया यहाँ पे, force on charge Q one by charge Q two, किधर लगेगा, टू से वन की तरफ, ठीक है। तो ये वाला डायरेक्शन को हम ले रहे हैं दो से एक की तरफ।
ठीक, तो हो गया दो से एक की तरफ, ये हमारा आर दो से एक की तरफ ऐसा ले लिया। आप वन टू भी लिख सकते हैं, हमने टू वन लिखा है ना, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब are to जो हो रहा है हमारा, जो क्यू टू का पोजीशन वेक्टर है ओ से क्यू टू तक, और क्यू टू से क्यू वन हमारा क्या हो गया आर टू वन, और आर टू वन के डायरेक्शन में ही, ये हम ऐसा दिखा रहे हैं लेकिन ये डायरेक्शन है, ये तो वेक्टर का सिंबल है, ठीक है। तो क्यू टू से क्यू वन की तरफ एफ वन टू लग रहा है, फोर्स जो वन पर लग रहा है टू के द्वारा वो किधर लग रहा है, रिपल्सिव फोर्स लग रहा है इस डायरेक्शन में। तो कौन सा डायरेक्शन हमें लेना है, आर टू वन वाला, कौन सा वाला, आर टू वन वाला, बहुत बढ़िया। तो फोर्स ऑन वन बाई टू, ये तो इसका मैग्नीट्यूड है, अगर यहां पे हम वेक्टर लगाते हैं तो ये हो जाएगा इसका VectorForm. क्या फॉर्मूला होता है, के इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स कांस्टेंट जो कि मीडियम पे डिपेंड करता है, one by four pi epsilon भी लिख सकते हैं इसको। क्यू वन क्यू टू दोनों के बीच का डिस्टेंस कितना है, आर टू वन, लेकिन डिस्टेंस कौन सा लेना है हमें, मैग्नीट्यूड है ना, उसका स्क्वायर। अब ये चूंकि VectorForm है तो इसका डायरेक्शन भी देना पड़ेगा। डायरेक्शन के लिए कौन सा वेक्टर इस्तेमाल करते हैं, यूनिट वेक्टर। यूनिट वेक्टर कौन सा लेंगे, जो डायरेक्शन है, कौन सा डायरेक्शन, आर टू वन वाला, तो आर टू वन यूनिट वेक्टर। अब आर टू वन यूनिट वेक्टर को समझें तो are to यहां खत्म होता है, आर टू वन यहां खत्म होता है, that is R two O से कहां हुआ क्यू टू, फिर क्यू टू से क्यू वन क्या हुआ आर टू वन, तो एक्चुअली ओ से कहां गए Q one, that is R one. तो आर टू वन जो हुआ हमारा वो हुआ R one minus R two. तो आर टू वन और आर वन टू किताबों में दोनों इस्तेमाल होता है, आप इसमें कंफ्यूजन मत होइए, कंफ्यूज मत होइए, ये आपको एक्चुअली लिखना है, ठीक है। तो आर टू वन जो वेक्टर है यूनिट वेक्टर, इसका मैग्नीट्यूड वन और इसको मल्टीप्लाई क्यों किया, डायरेक्शन के लिए, तो क्या हो जाएगा F one two vector is equal to K Q one Q two by R two one, कितना आया हमारा R one minus R two, या अभी इसको ऐसे ही लिख दें आर टू वन इसका whole square, R two one vector को लिख सकते हैं आर टू वन वेक्टर बटे आर टू वन वेक्टर का मैग्नीट्यूड, यही ना यूनिट वेक्टर का फार्मूला, वेक्टर बाई वेक्टर का मैग्नीट्यूड। तो क्या हो गया हमारा फोर्स ऑन वन बाई टू कितना हो जाएगा, यहाँ पे हमने दोनों को पॉजिटिव मान के बात किया, एक पॉजिटिव निगेटिव होता तो क्या हो जाता, अट्रैक्टिव फोर्स लगता, ठीक है, ये भी ख्याल में रखें। के क्यू वन क्यू टू है ना, और आर टू वन वेक्टर, और नीचे क्या हो गया आर टू वन वेक्टर का क्यूब। तो force on by two K Q one Q two है ना, आर टू वन को क्या लिख सकते हैं, R one vector minus R two vector divided by R one vector minus R two vector का मोड, उस पर power three. This is the hundred percent correct formula.
किस फॉर्म में? VectorForm में। और के के प्लेस में आप क्या लिख सकते हैं, चाहे तो one by four pi epsilon, medium के लिए ई एम लिख दे रहे हैं, अगर यहाँ पे वैक्यूम होगा तो ई नॉट लिखेंगे आप, तो मैं यहाँ पे इप्सिलॉन ही बस लिखता हूँ। और इप्सिलॉन क्या है यहाँ पे? परमिटिविटी, ये अलग से एक टॉपिक बन सकता है, इसको क्या बोलते हैं? परमिटिविटी उस मीडियम का। क्लियर है? तो के के प्लेस में हम one by four pi epsilon लिख सकते हैं। ये एक अलग कहानी है, अगर परमिटिविटी पे वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। तो ये आई थिंक आपको बात समझ आई होगी। उसी तरह से अगर हम बात करें कि Q2 पर Q1 फोर्स लगा रहा है, किधर लगाएगा? इस डायरेक्शन में, तो ये हो जाएगा फोर्स ऑन टू बाई वन। तो आप खुद बताएं ये क्या हो जाएगा हमारा फोर्स ऑन टू बाई वन फॉर्मूले में। इसी तरह से आगे बढ़ें तो के Q one Q two R one minus R two की जगह क्या होगा, R two minus R one divided by R two minus R one का मोड, दोनों का तो मोड सेम होगा, डिस्टेंस सेम होगा, बस डायरेक्शन अलग होगा। तो ये एफ टू वन हो गया। आई थिंक आपको VectorForm में Coulomb's Law पूरी तरह क्लियर हुआ होगा। अगर क्लियर हुआ तो आप अपने दोस्तों को भी बता दें इस वीडियो के बारे में कि ये बहुत अच्छे से समझाया गया है। नहीं समझ आए तो वो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। मिलते हैं फिर इसी तरह के टॉपिक्स को लेकर नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much.